हलो दोस्तों आप सब कर स्वागत है आपके अपने चैनल हेल्थ टिप्स हिंदी में दोस्तों आज मैं आप सब के लिए एक बहुत ही मैत्वपून टॉपिक लेक्याई हूँ सूरज निकलने से पहले भीगे बदाम खाने के इतने फाइदे आपने सुने ना होंगे आये चानते हैं इसके बारे में बादाम को शुरू से ही सिहत के लिए वर्दान माना जाता है जब हम इसे रात भर पानी में भीगो कर सुब छील कर खाते हैं तो इसके फायदे कई गुना और बढ़ जाते हैं बादाम में मौझूद मिनरल्स, विटमिन्स, डाइटी फाइबर, दिमाग को तरो ताजा रखने के साथ साथ शरीर के मेटाबॉलिजम में भी सही से वर्ग करता है भीगा हुआ बादाम पचने में भी बहुत ही आसान होता है आज हम आपको बादाम के गुणों के बारे में बताने जा रहे हैं भीगा हुआ बादान पाचन में भी मदद करता है ये लाइबेज नामक एंजाइम की विग्यप्ति करता है जो वसा की पाचन के लिए फायदे मंद होता है इसके अलावा भीगे हुए बादाम आपके स्वास्त के लिए कई तरह से फायदे मंद होते हैं डायवेटी से बचाता है रात में पानी में भीगो कर सुब छिलका उतार कर बादाम खाने से जिने सुगर हो चुकी है उनकी कमजोरी दूर करता है खाना खाने के बाद बादाम लेने से ये सुगर और इंसुलीन का लेबल बढ़ने से रोकता है जिसे डायवेटी से बचाव हो सकता है ये खराब केलस्टॉल के अस्तर पर नियंतरन रखता है उच्छ कैलिस्ट्रॉल की समस्या आज भारत में सबसे आम बिमारियों में से एक होती जा रही है उच्छ कैलिस्ट्रॉल हिर्दय रोग और दिल की धमनियों में रुकावट सही कई प्रकार के रोगों का एक कारक है इस समस्या के लिए बादाम आपकी मदद कर सकता है बादाम शरीर में अच्छे कैलिस्ट्रॉल की मात्रा को बढ़ाने में खराब कैलिस्ट्रॉल के स्थर को कम करने में बहुत मददकार है ये दिल को स्वस्त रखता है बादाम एक बहुत ही शक्तिशाली एंटी ऑक्सिडन्ट एजेंट है जो LDL, कॉलिस्ट्रॉल के ऑक्सिकरन को रोकने में मदद करता है बादाम के ये गुन दिल को स्वस्त रखने और पुरे हिर्दय प्रणानी को नुकसान और ऑक्सिडेटिव स्ट्रेस से बचाने में मदद करता है अगर आप दिल की बिमारी के किसी भी रूप से पीडित है तो स्वस्त रहने के लिए अपने आहर में भीके हुए बादाम को शामिल करें हाई ब्लड प्रेशर को भी नियंद्रित करता है बादाम ब्लड प्रेशर के लिए भी अच्छे होते हैं जर्नल फ्री रेडिकल रिसर्च में प्रकाशित एक अध्यन के अनुसार वग्यानिकों ने पाया कि बादाम का सेवन करने से ब्लड में अलफा टोकोफेरकॉल की मात्रा बढ़ जाती है जो किसी के भी रख चाप को बनाये रखने के लिए महत्वपुन होती है अध्यन से ये भी पता चला कि नियमित रूप से बादाम खाने से एक व्यक्ति का ब्लड प्रेशर नीचे लाया जाता है और ये 30 से 70 वर्ज की उमर के बीच के पुरुशों में विशेश रूप से प करता है भीगा हुआ बादाम एंटी ऑक्सिडेंट का भी अच्छा श्रोथ है ये मुक्त कनों के नुकसान से बचा कर उम्र बढ़ने की प्रक्रिया को रोकता है भीगे बादाम में विटमिन B17 और फॉलिक एसिड कैंसर से लड़ने के मददगार साबित होता है रात को पान बचा जा सकता है तो फिर किस बात की देरी है रोज सुबर भीगे बादाम खाकर आप भी अपने शरीड को पोशन से भरपूर करें उमीद करती हूं दोस्तों कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक करें कमेंट करें अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं या फिर आप किसी परिशानी का हल ढून रहे हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स पर कमेंट कर सकते हैं दोस्तों हमारे चैनल हेल्थ्टिप्स हिंदी को सब्सक्राइब करना ना भूले हम फिर मिलेंगे आपकी प्रॉब